Hello everyone, welcome back to the channel. So students, in today's video we are going to start our new subject of class 6 that is mathematics. तो मैथमेटिक्स का हम यहाँ पे फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं that is knowing our numbers. जैसा कि आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि इस चैप्टर में हम नंबर्स के बारे में कुछ तो पढ़ने वाले हैं। तो आप सोचोगे कि मैम नंबर्स के बारे में तो हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, जब से हम स्कूल में एडमिशन लेते हैं तब से ही हमें नंबर्स के बारे में सिखाया जाता है। तो बेटा जब हम छोटे होते हैं, फर्स्ट सेकंड क्लास में होते हैं, तो हमें स्मॉल नंबर्स के बारे में सिखाया जाता है। जैसे कि हमको काउंटिंग सिखाई जाती है, आपको काउंटिंग सिखाई जाएंगी 1 से 20 तक। फिर आप थोड़े बड़े होंगे तो आपको थोड़े और large numbers के बारे में सिखाया जाएगा। आपको सिखाया जाएगा कि हंड्रेड्स में नंबर्स या फिर थाउजेंड्स में नंबर्स, ये सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं। लेकिन अभी आप थोड़े और बड़े हो गए हो तो अब हम थोड़े और बड़े large numbers के बारे में बात करेंगे। तो इस क्लास में हम large numbers के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ओवरव्यू दे देती हूँ कि हम इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर करेंगे। तो इस चैप्टर में बेटा हम देखेंगे कि नंबर्स को, आई मीन large numbers को असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में कैसे लिखते हैं। हम देखेंगे कि अगर हमें कोई डिजिट दी हुई है तो उनसे हम स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर कैसे बनाते हैं। अगर हमको, अ, 3 डिजिट्स का स्मॉलेस्ट नंबर चाहिए तो कैसे बनाएंगे। अगर हमें 4 डिजिट का लार्जेस्ट नंबर चाहिए, ग्रेटेस्ट नंबर चाहिए तो वो हम कैसे बनाएंगे। ऐसे ही बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिन्हें हम कवर करेंगे। तो जैसे जैसे हम चैप्टर्स को रीड करेंगे, स्टडी करेंगे, वैसे वैसे हम टॉपिक्स को समझते जाएंगे। तो चलिए अब हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बेटा हम इसमें देखेंगे कि काउंटिंग नंबर्स क्या होते हैं। तो काउंटिंग नंबर्स क्या होते हैं? ऐसे नंबर्स जिनको काउंट करने के यूज़ में लिया जाता है उन्हें हम काउंटिंग नंबर्स कहते हैं। तो जैसे मान लो कि आपकी क्लास में 20 स्टूडेंट्स हैं और आपके सर ने आपको बोला कि आप इनको काउंट करके बताइए, तो आप कैसे काउंट करोगे? आप काउंट करोगे 1 2 3 4 5 अप टू 20, ठीक है। तो 1 2 3 4 5 ये सब क्या हैं? ये सारे काउंटिंग नंबर्स हैं, इन्हें हम बोलते हैं काउंटिंग नंबर्स। तो बेटा काउंटिंग नंबर्स को हम कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट्स को काउंट करने के यूज़ में लेते हैं। मैंने क्या बोला है कि काउंटिंग नंबर्स को हम कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट को काउंट करने के यूज़ में लेते हैं। अब आप बोलोगे कि मैम अब ये कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट क्या है? तो कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट ऐसे ऑब्जेक्ट होते हैं बेटा जिनका कुछ फिजिकल एग्जिस्टेंस होता है।
ऐसे नंबर्स या कोई ऐसी चीज़ जिसका फिजिकल एग्जिस्टेंस है। जैसे कि आप काउंट कर रहे हो कि आपके पास में इस तरह के फाइव पेन्स हैं, ठीक है, तो ये पेन इसका फिजिकल एग्जिस्टेंस है, ये इंडिविजुअली एग्जिस्ट कर सकता है, ये हमको दिखाई दे रहा है, इसको हम टच कर सकते हैं, इसको हम देख सकते हैं, है ना। तो ये कैसा ऑब्जेक्ट है? दैट इज कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट. तो कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट ऐसे ऑब्जेक्ट होते हैं जो फिजिकली एग्जिस्ट करते हैं, ऐसे ऑब्जेक्ट जो फिजिकली एग्जिस्ट करते हैं उन्हें हम बोलते हैं काउंटिंग सॉरी कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट। जैसे कि पेन हो गया, पेंसिल हो गया, ये बोर्ड है, या कोई टेबल, जैसे कि फाइव टेबल्स को आपको काउंट करना है, या फिर आपको हंड्रेड स्पून को आपको काउंट करना है, तो ये सारे कैसे ऑब्जेक्ट हैं? ये सारे कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट हैं। तो काउंटिंग नंबर्स का यूज़ हम कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट्स को काउंट करने के यूज़ में लेते हैं। तो अब दो तरह के ऑब्जेक्ट होते हैं, एक मैंने आपको बताया कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट और एक होता है बेटा एब्स्ट्रैक्ट ऑब्जेक्ट। एक कौन सा होता है? एब्स्ट्रैक्ट ऑब्जेक्ट। आपने देखा होगा कि हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन भी पढ़ते हैं, पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते? सॉरी, ऑब्जेक्टिव नहीं होगा, ऑब्जेक्ट होगा। तो एब्स्ट्रैक्ट ऑब्जेक्ट ऐसे चीज़ें होती हैं या फिर ऐसे ऑब्जेक्ट होते हैं जो फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करते हैं। ऐसे ऑब्जेक्ट जो फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करते हैं, जिनको हम छू नहीं सकते हैं, जिनको हम देख नहीं सकते हैं, ऐसे ऑब्जेक्ट क्या माने जाएंगे? ऐसे ऑब्जेक्ट होते हैं एब्स्ट्रैक्ट ऑब्जेक्ट। आपने देखा होगा कि हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन भी पढ़ते हैं तो उसमें क्या आता है? उसमें इमोशंस आते हैं, जैसे कि लव, हेट या फिर साउंड, स्मेल, ये सब क्या है? दैट आर एब्स्ट्रैक्ट ऑब्जेक्ट, जो फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करते हैं, जिन्हें हम काउंट नहीं कर सकते हैं। समझ में आया आपको कि कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट और एब्स्ट्रैक्ट ऑब्जेक्ट में क्या डिफरेंस है? बहुत ही आसान है। तो काउंटिंग नंबर्स कैसे नंबर्स हैं बेटा जिनको हम कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट को काउंट करने के यूज़ में लेते हैं, जैसे कि जैसे कि one two three four, that are counting numbers. ये कैसे नंबर्स हैं? काउंटिंग नंबर्स हैं। अब काउंटिंग नंबर्स को ही हम बोलते हैं बेटा नेचुरल नंबर्स। काउंटिंग नंबर्स को ही क्या बोलते हैं? नेचुरल नंबर्स, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एन से।
काउंटिंग नंबर्स को ही नेचुरल नंबर्स बोला जाता है, जिसे रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एन से। तो कैपिटल एन इक्वल टू क्या लिख सकते हैं हम? वन टू थ्री फोर, ये सब क्या है? दैट आर नेचुरल नंबर्स. अब इसमें ज़ीरो इंक्लूड नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। जो नेचुरल नंबर्स होते हैं उनमें ज़ीरो इंक्लूड नहीं होता है। ज़ीरो कौन से नंबर्स में इंक्लूड होता है वो हम आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है ना। तो नेचुरल नंबर्स होते हैं one two three four five six hundred eighty seven, nine hundred twenty six, one thousand six hundred eighty seven, ये सब कैसे नंबर्स हैं? That are all natural numbers. ठीक है बेटा, चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं हमारा next topic, that is comparing numbers. अब हम क्या करेंगे, नंबर्स को कंपेयर करेंगे। तो comparing numbers हमने बचपन में भी पढ़ा है, लेकिन हमने स्मॉल नंबर्स का comparing नंबर पढ़ा था। अभी हम यहाँ पे large numbers का comparing नंबर पढ़ेंगे। तो हम थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं स्मॉल नंबर्स से। तो हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं बेटा comparing numbers. कंपेयर का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को कंपेयर करना, यानी कि किसी चीज़ की तुलना करना। जैसे कि आपका एक फ्रेंड है और आप हो। अब मान लीजिए कि आपकी हाइट ज़्यादा है और आपके फ्रेंड की हाइट कम है, तो हमें हाइट में कंपेयर करना है। तो हम क्या बोलेंगे कि आपकी हाइट आपके फ्रेंड की हाइट से ज़्यादा है, ठीक है ना। वैसे ही हम नंबर्स में कंपेयर करते हैं। जैसे मान लो आपको नंबर दे दिया एट एंड फाइव। अब आपको बताना है, आपको कंपेयर करना है दोनों में कि कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा है। तो हमने देखा कि जो एट है वह बड़ा है, दैट इज़ बिग, और जो फाइव है वह छोटा है, स्मॉल। लेकिन अब हमको इसको कंपेयर करना है मैथमेटिक्स में। तो मैथमेटिक्स की लैंग्वेज में कैसे करेंगे? तो जो नंबर बड़ा होता है उसके लिए हम क्या करते हैं, ग्रेटर देन का साइन लगाते हैं, और जो छोटा है उसके लिए स्मॉलर देन का साइन लगाते हैं, और अगर इक्वल है तो हम बराबर का साइन लगा देते हैं। ऐसे ही करते हैं ना, ठीक है। तो अब हमको इसको मैथमेटिक्स की लैंग्वेज में लिखना है, तो कैसे लिखेंगे? Eight is greater than five, जो एट है वह फाइव से बड़ा है। या फिर आपको नंबर दे दिया मान लीजिए कि ट्वेंटी थ्री एंड थर्टी सिक्स। अब ट्वेंटी थ्री एंड थर्टी सिक्स में आपको कंपेयर करना है कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। तो ये तो स्मॉल नंबर्स हैं, इनको हम पहले भी पढ़े हुए तो आराम से बता देंगे। तो थर्टी सिक्स क्या है, बड़ा है, और ट्वेंटी थ्री छोटा है, हमने आराम से बता दिया इसमें। अब मान लीजिए कि मैंने नंबर लिया थ्री हंड्रेड एटीन, ठीक है, इसको हम इरेज कर देते हैं, बोर्ड खाली करते हैं थोड़ा।
चलिए, मैंने नंबर लिया 318, मैंने नंबर लिया 318 और एक मैंने नंबर ले लिया मान लीजिए थ्री हंड्रेड एट्टी सेवन, ठीक है, 387। तो अब इन दोनों नंबर में भी हम आराम से बता सकते हैं क्योंकि ये भी बहुत बड़ा नंबर नहीं है, ये भी बहुत ज़्यादा बड़ा नंबर नहीं है। तो जो 318 है वह छोटा है किससे, 387 से। हमने आराम से बता दिया। अब हम थोड़ा बड़ा नंबर लेते हैं, ठीक है बेटा। अब हम नंबर ले लेते हैं forty one thousand six hundred eighty eight, ये नंबर ले लिया हमने। और हमने नंबर लिया forty one thousand eight hundred ninety seven, ठीक है, ये नंबर हमने लिया है। अब हमें इस नंबर में देखना है कि कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा छोटा है। तो जो स्मॉल नंबर्स थे उसमें तो हमने इजीली पता कर लिया, अब इसमें हम कैसे पता करेंगे? तो बेटा हम चलते हैं लेफ्ट टू राइट। जब हमें कंपेयर करना होता है तो हम लेफ्ट से राइट में चलते हैं और हम देखते हैं कि कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा छोटा है। तो हम डिजिट्स को पहले कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पे भी फोर है, यहाँ पे भी फोर है, इससे हमें पता नहीं चल रहा कि कौन सा नंबर बड़ा है। यहाँ पे क्या है वन और यहाँ पे भी क्या है वन, अब इससे भी पता नहीं चल रहा कौन सा नंबर बड़ा है। यहाँ पर डिजिट है सिक्स और यहाँ पे डिजिट है एट, तो जो सिक्स डिजिट है वह एट से छोटी है। सिक्स डिजिट क्या है, एट से छोटी है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो ये वाला नंबर है वह इस वाले नंबर से बड़ा है। तो हम क्या करते हैं, एक एक डिजिट्स को कंपेयर करते हैं। जैसे ही हमको बड़ी डिजिट मिलती है वैसे ही हमको पता चल जाता है कि कौन सा नंबर बड़ा है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे कंपेयर किया सिर्फ दो नंबर्स का। हम कंपेयर कर रहे हैं, लेकिन कंपेयर कितने नंबर्स का कर रहे हैं बेटा, दो नंबर्स का। जब हम असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर पढ़ते हैं तो उसमें बहुत सारे नंबर्स होते हैं जिनको हमें कंपेयर करना पड़ता है और उनको हमें सीक्वेंस में लिखना होता है कि असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है या डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो उसका पता हम ऐसे करते हैं। तो अगर नंबर बड़ा हो और हमें कंपेयर करना हो तो कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, हम इजीली उसको कंपेयर कर सकते हैं। कैसे कंपेयर करेंगे, हम लेफ़्ट से स्टार्ट करते हैं और राइट की तरफ जाते हैं नंबर में। तो दोनों नंबर्स में हम देखते हैं कि सबसे लेफ़्ट में कौन सी डिजिट है। तो हमने देखा कि यहाँ पे फोर है और यहाँ पे भी फोर है, तो इससे हमें पता नहीं चल रहा क्योंकि दोनों इक्वल डिजिट्स हो गई।
तो इसका मतलब यह है कि इससे हम पता नहीं कर सकते कि इसमें कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा छोटा है। फिर हम सेकंड नंबर डिजिट पर गए तो यहाँ पे हमें वन मिला और यहाँ पे हमें भी वन मिला, तो इससे भी हमको नहीं पता चल रहा। लेकिन जब हम यहाँ सिक्स पर पहुँचे और यहाँ पे हम एट पे पहुँचे तो हमको तुरंत पता चल गया कि जो एट है वह सिक्स से बड़ा है। एट क्या है? सिक्स से बड़ा है। तो इसका मतलब यह है कि ये नंबर बड़ा है इस नंबर से, ठीक है। That number is greater than this number. तो 41,897 ग्रेटर देन 41,688, ठीक है बेटा। तो ये आपको काम आएगा जब हम असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर पढ़ेंगे तो उसमें बहुत काम आएगा, ठीक है बेटा। अब हम देखेंगे कि हमें कुछ डिजिट्स दी हुई होंगी और उनसे हमें नंबर बनाना है, तो हम उनसे ग्रेटेस्ट एंड स्मॉलेस्ट नंबर कैसे बनाते हैं। चलिए चलिए जी, अब मान लीजिए कि आपको थ्री डिजिट दी हुई हैं, जैसे कि आपको दिया है, या फिर मान लीजिए कि हम टू डिजिट पहले लेते हैं। आपको दिया है वन एंड टू, आपको दो डिजिट दी हुई हैं और उनसे आपको स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है। तो अब आप स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर कैसे बनाएंगे? तो बेटा जब भी हम स्मॉलेस्ट नंबर बनाते हैं, हमें कितनी ही डिजिट दी हुई हो, तो जब भी हम स्मॉलेस्ट नंबर बनाएंगे तो हम नंबर को स्टार्ट करेंगे स्मॉलेस्ट डिजिट से। नंबर्स को किससे स्टार्ट करेंगे? स्मॉलेस्ट डिजिट से। तो इसमें स्मॉलेस्ट डिजिट क्या है? वन, तो हमने लिख दिया यहाँ पे वन। और उसके बाद में क्या है? टू, उसके बाद में कोई डिजिट है नहीं, तो हमने यहाँ पे लिख दिया टू। तो इस वन और टू जो दो डिजिट हमको दी हुई है, इससे स्मॉलेस्ट नंबर क्या बना? ट्वेल्व। तो जब भी हमें स्मॉलेस्ट नंबर बनाना होता है तो हम स्मॉलर टू बिगर चलते हैं, smaller to bigger, smaller to bigger चलते हैं। और अगर हमें ग्रेटेस्ट नंबर बनाना हो तो कैसे बनाएंगे? स्मॉलेस्ट में हमने क्या किया था? सबसे पहले हमने सबसे छोटी डिजिट को रखा, सबसे पहले हमने सबसे छोटी डिजिट को रखा था। लेकिन ग्रेटेस्ट जब बनाना है तो उसमें हम सबसे पहले सबसे बड़ी डिजिट को रखेंगे। तो सबसे बड़ी डिजिट क्या है इसमें? टू, तो यहाँ पे लिख दिया हमने टू। उससे छोटी क्या है? वन, तो यहाँ पे लिख दिया वन। तो ये कैसा नंबर हो गया? ये ग्रेटेस्ट नंबर हो गया। तो इन दो डिजिट से हम स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर बना चुके हैं। स्मॉलेस्ट नंबर है ट्वेल्व और ग्रेटेस्ट नंबर है ट्वेंटी वन। तो जब हमें स्मॉलेस्ट बनाना है तो हमें स्मॉलर डिजिट से स्टार्ट करना है, और जब हमें ग्रेटेस्ट बनाना है तो हमें सबसे बड़ी डिजिट से नंबर को स्टार्ट करना है और उसके बाद में उससे छोटी डिजिट्स को लिखना है। तो ये हमारा चलता है बिगर to smaller. सबसे बड़ी डिजिट सबसे पहले रखी जाएगी, उसके बाद में छोटी डिजिट्स रखी जाएंगी। चलिए अब मैं आपको एक क्वेश्चन दे रही हूँ, उससे आपको स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट डिजिट बनानी है और आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि इन डिजिट से स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा बनेगा और ग्रेटेस्ट नंबर कौन सा बनेगा। ठीक है बच्चा, चलिए मैं आपको नंबर दे रही हूँ, मान लीजिए फोर, अरे क्या हो गया, हाँ फोर थ्री सेवन, नंबर है फोर थ्री सेवन और आपको डिजिट्स को रिपीट नहीं करना है। तो आपको बताना है कि इसका स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर क्या बनेगा। ठीक है बच्चे, चलिए ये आपके लिए क्वेश्चन है। चलिए हम कुछ और क्वेश्चंस कर लेते हैं, थोड़ी प्रैक्टिस और करते हैं। आ, जैसे कि आपको डिजिट दी हुई है, मान लीजिए one seven eight and nine, आपको ये फोर डिजिट दी हुई हैं और इनसे आपको स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है। वन सेवन एट नाइन ये आपको डिजिट दी हुई है, इनसे आपको बनाना है स्मॉलेस्ट नंबर। तो जब हम स्मॉलेस्ट नंबर बनाते हैं तो मैंने आपको अभी बताया था कैसे चलते हैं, स्मॉल टू बिग। तो सबसे छोटा नंबर क्या है, वन, उससे बड़ा सेवन, उसके बाद एट और उसके बाद में नाइन। तो ये नंबर कैसा हो गया, दैट इज स्मॉलेस्ट नंबर। अगर हमें ग्रेटेस्ट नंबर बनाना हो तो कैसे बनाएंगे, बिग टू स्मॉल। तो सबसे बड़ा नंबर नाइन, उससे छोटा एट, देन सेवन और देन वन। तो ये नंबर हो गया हमारा ग्रेटेस्ट नंबर। तो बहुत ही आसान है, आपको कितनी ही डिजिट्स दी हुई हो, अगर आपको स्मॉलेस्ट एंड बिगेस्ट नंबर या ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है तो स्मॉलेस्ट में हम स्मॉल से स्टार्ट करते हैं और ग्रेटेस्ट में हम सबसे बड़ी डिजिट से स्टार्ट करते हैं। ठीक है बेटा, चलिए अब यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट निकल के आता है। कंसेप्ट क्या है कि मैडम अगर हमें जीरो दे दिया हो तो, अगर हमको डिजिट्स में जीरो दिया हो तो फिर हम कैसे स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर बनाएंगे। जैसे आपको दे दिया मान लीजिए जीरो, आपको दिया जीरो टू एट सिक्स, ठीक है, आपको फोर डिजिट्स दी हुई हैं और इन फोर डिजिट्स से आपको स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है। तो अब जीरो का जो कंसेप्ट है बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से इसको देखना है। तो जब हम स्मॉलेस्ट नंबर बनाएंगे जब हम स्मॉलेस्ट नंबर बनाएंगे तो मैंने आपको बताया था कि हम स्मॉल से स्टार्ट करते हैं और बिग की तरफ जाते हैं। तो अब इसमें स्मॉल क्या है? ज़ीरो। इसमें स्मॉल क्या है? ज़ीरो। चलिए देख लेते हैं बना के बनता है कि नहीं बनता फोर डिजिट का नंबर। तो हमने सबसे पहले लिख दिया ज़ीरो। ज़ीरो से बड़ा क्या है? टू, उससे बड़ा है सिक्स और उससे बड़ा है एट। तो हमारे पास नंबर आ गया जीरो टू सिक्स एट। अब आप इस नंबर को ज़रा ध्यान से देख के बताइए कि क्या ये नंबर फोर डिजिट का नंबर है? क्या ये जो नंबर है वह फोर डिजिट का है? क्योंकि अगर नंबर से पहले लास्ट लास्ट में अगर ज़ीरो हो तो वो तो कोई काम की नहीं होती है, उसका तो एग्जिस्टेंस ही नहीं होता है। तो ये जो नंबर बना है, ये नंबर बना है बेटा थ्री डिजिट का। ये नंबर किसका बना है? That is three digit number. ये फोर डिजिट का नंबर नहीं है, ये तो थ्री डिजिट का नंबर है। तो अब हम इससे स्मॉलेस्ट नंबर कैसे बनाएंगे? तो देखिए ये हमारा स्मॉलेस्ट नंबर नहीं है, इसको हटा देते हैं। अब हमको बनाना है स्मॉलेस्ट नंबर। तो जो जीरो से जस्ट बड़ा नंबर है, मैं क्या बोल रही हूँ, जीरो से जस्ट बड़ा, तो जीरो से जस्ट बड़ा इसमें कौन है? टू है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे टू। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? टू लिखेंगे और उसके बाद हम इस जीरो को लिखेंगे। उसके बाद हमने जीरो लिख दिया। अब टू से छोटा क्या है इसमें? सिक्स और उसके बाद में एट। तो ये होगा यहाँ पे स्मॉलेस्ट नंबर। अब ग्रेटेस्ट बनाना हो तो, ग्रेटेस्ट नंबर बनाना हो तो वही क्या स्टार्ट करेंगे हम, कहाँ से? एट से। एट के बाद में सिक्स, टू एंड ज़ीरो। ये क्या हो जाएगा? ग्रेटेस्ट, और ये हो जाएगा हमारा स्मॉलेस्ट। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जब भी आप स्मॉलेस्ट नंबर बनाएं तो जीरो को स्टार्टिंग में नहीं रखना है, ठीक है। और हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं और आपको थोड़ा क्लियर हो जाएगा। आ, मान लीजिए कि हमने लिया six eight nine zero two and three, ठीक है। हमने कितनी डिजिट ली है? हमने सिक्स डिजिट ली हैं और इनसे हमें smallest number and greatest number बनाना है। तो जब हम स्मॉलेस्ट नंबर बनाएंगे, जब हम स्मॉलेस्ट नंबर बनाएंगे तो मैंने आपको बताया था कि जीरो को स्टार्टिंग में नहीं रखना है, जीरो से जो जस्ट बड़ा है उसको रखना है। तो जीरो से जस्ट बड़ा इसमें कौन है? टू। तो सबसे पहले हम रखेंगे टू, उसके बाद में zero, then three, six, eight, nine.
ये क्या है? स्मॉलेस्ट नंबर है। और ग्रेटेस्ट नंबर बनाना तो इजी है, ग्रेटेस्ट में तो जो हम बनाते हैं वैसे ही रहेगा। ग्रेटेस्ट में क्या रहेगा? सबसे पहले nine, then eight, then six, three, two and zero. ये क्या हो गया? ग्रेटेस्ट नंबर हो गया और ये हो गया हमारा स्मॉलेस्ट नंबर। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि हमें डिजिट्स दी हुई हैं तो उनसे हमें ग्रेटेस्ट एंड स्मॉलेस्ट नंबर किस तरह से बनाना है। अगर हमें डिजिट्स में जीरो दिया हो तो जीरो से हम स्मॉलेस्ट नंबर कैसे बनाते हैं, ये आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आता है, कंफ्यूज करने के लिए हंड्रेड परसेंट आता है कि आपको डिजिट्स में जीरो ज़रूर मिलेगा और उस जीरो से आपको स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर बनाने पड़ेंगे। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम देखेंगे बेटा कंपैरिजन ऑफ नंबर। कंपैरिजन तो हमने देख लिया है, लेकिन सिर्फ दो नंबर्स का देखा है। अब हम यहाँ पे देखेंगे कि असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में हम किस तरह से अरेंज करते हैं नंबर्स को। अच्छा, असेंडिंग एंड डिसेंडिंग पढ़ने से पहले इसमें एक टॉपिक और है, उसको भी हम समझ लेते हैं। तो आपको और किस तरह का क्वेश्चन आ सकता है? आपको क्वेश्चन आ सकता है जैसे कि मान लीजिए कि आपको डिजिट दी हुई हैं थ्री, सेवन, एट एंड टू, ठीक है, ये आपको फोर डिजिट दी हुई है। अब आपको बोलेगा कि इन फोर डिजिट से आपको स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है, लेकिन उसमें एक कंडीशन रहेगी कि जो एट है या कोई सी भी डिजिट हो सकती है, ऐसा नहीं कि सिर्फ एट ही, क्वेश्चन मैं आपको बता रही हूँ, तो कि जो एट है वह है हंड्रेड प्लेस पे होना चाहिए या फिर जो एट है वह टेंस प्लेस पे होना चाहिए। इस तरह की कंडीशन आपको उसमें दी हुई होगी। तो फिर आप कैसे स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर बनाएंगे? तो देखिए, जब हमको स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है, हमको क्या बनाना है? स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है। और ये जो एट है वह कौन से प्लेस पे है? मान लीजिए कि ये टेंस प्लेस पे है। कौन से पे है बेटा? टेंस प्लेस पर है। तो स्मॉलेस्ट नंबर जब हम बना रहे हैं तो हमें फोर डिजिट का बनाना है, तो हम क्या करेंगे? फोर ब्लॉक्स बना लेंगे। हम क्या करेंगे बेटा? फोर ब्लॉक्स बना लेते हैं। ठीक है, हमने फोर ब्लॉक्स बना लिए। अब हम क्या करेंगे, जो टेंस प्लेस पे हमको कंडीशन दी हुई है कि जो एट्थ है वह टेंस प्लेस पे रहेगा, तो सबसे पहले हम उसको लिख लेते हैं। तो हमने टेंस प्लेस पे लिख दिया एट। ये कौन सा प्लेस है? Ones, that is ones, that is tens, है ना। तो हमने टेंस प्लेस पे एट को पहले ही लिख दिया है। अब हमको स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है, तो अब हमारे पास कितनी डिजिट बची? थ्री डिजिट बची हैं। तो अब थ्री डिजिट में जब हमको स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे स्मॉल से। तो सबसे स्मॉल है यहाँ पे टू, उसके बाद में थ्री, एट को तो हमने पहले ले लिया, बचा क्या हमारे पास में सेवन। तो ये हो गई हमारी स्मॉलेस्ट नंबर।
टू थ्री एट सेवन कैसा नंबर है? स्मॉलेस्ट नंबर है। कंडीशन आपको याद रखनी है कि आपको कौन सी कंडीशन दी हुई है, इसको नहीं बोलना। अब हमको ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है। अब हमें ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है तो कैसे बनाएंगे? वही हम ब्लॉक्स बना लेंगे। यहाँ पे फोर फोर हमने ब्लॉक्स बना लिए। जो एट है उसको हमें पहले ही टेंस प्लेस पे रख देना है, तो हमने एट को रख दिया बेटा टेंस प्लेस पे। अब हमारे पास कितनी डिजिट है? थ्री डिजिट बची, थ्री सेवन एंड टू। तो जब हम ग्रेटेस्ट नंबर बनाते हैं तो हम सबसे बड़ी डिजिट से स्टार्ट करते हैं, ये मैंने आपको बताया है। लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ी डिजिट है उसको कंडीशन में बांधा हुआ है कि वह टेंस प्लेस पर ही रहेगी, उसको हमें टेंस प्लेस पर ही रखना है। तो बची कितनी डिजिट? अब बची हमारे पास में three digit, three seven and two. अब इसमें सबसे बड़ी कौन सी है? सेवन, तो हम लिख देंगे यहाँ पे सेवन। उससे छोटी है थ्री, टेंस हमारा पहले से ही भरा हुआ है और यहाँ पे हम लिख देंगे टू। तो ये हो गया seven three eight two is greatest number. तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आ सकते हैं जिसमें कंडीशन दी हुई होगी कि इस डिजिट को टेंस प्लेस पे आपको रखना है या आपको थाउजेंड्स प्लेस पे रखना है। चलिए एक क्वेश्चन और कर लेते हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए, एक क्वेश्चन और करते हैं, ठीक है, तो आपको और अच्छे से क्लियर होगा। चलिए चलिए मान लीजिए कि आपको दिया है थ्री एट टू फाइव सिक्स, ठीक है, आपको फाइव डिजिट दी हुई है और आपको बोला गया है कि जो टू है, जो टू है उसको आपको हंड्रेड प्लेस पे रखना है। टू को कहाँ रखना है? हंड्रेड प्लेस पे रखना है। तो अब हम क्या करेंगे, जब हमको स्मॉलेस्ट बनाना है, जब हमको स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है तो हम क्या करेंगे, वही सबसे पहले फाइव ब्लॉक्स बना लेंगे। ये हमारे फाइव ब्लॉक्स हो गए। अब हमें क्या करना है, जो टू है उसको पहले ही रख देना है हंड्रेड प्लेस पे। टू को हमने हंड्रेड प्लेस पे रख दिया। अब हम स्मॉलेस्ट नंबर बनाएंगे। अब हमारे पास नंबर कौन से बचे हैं, हमारे पास नंबर बचे हैं थ्री एट फाइव एंड सिक्स, क्योंकि एक नंबर तो पहले से ही डिसाइडेड है कि उसको हंड्रेड प्लेस पर ही रहना है। अब नंबर बचे फोर। अब फोर नंबर से हमको बनाना है, तो स्मॉलेस्ट जब हम बनाते हैं तो सबसे पहले हम सबसे छोटा नंबर लिखते हैं। तो यहाँ पर छोटा है हमारे पास में थ्री, उसके बाद में हम लिखेंगे five, then six and then eight. तो ये हो गया हमारा स्मॉलेस्ट नंबर। अगर हमें ग्रेटेस्ट नंबर बनाना हो तो वही रूल लगेगा जो हमने बताया है आपको।
टू है उसको हमें पहले ही फिक्स कर देना है हंड्रेड प्लेस पे। सबसे बड़ी डिजिट है यहाँ पे एट, उसके बाद में सिक्स, टू ऑलरेडी सेट है, उसके बाद में आएगा बेटा फाइव और उसके बाद में आएगा थ्री। तो ये हो गया हमारा greatest number and that is our answer. तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आते हैं जिसमें आपको कंडीशन दी हुई होगी कि आपको स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है, तो आपको इस कंडीशन को फॉलो करना है। किसी भी डिजिट को वो बोलेगा कि आपको हंड्रेड प्लेस पे इसको प्लेस करना है या फिर टेंस प्लेस पे करना है या फिर वंस प्लेस पे करना है, तो उस डिजिट को आपको पहले ही जो भी कंडीशन दी हुई है उस प्लेस पे आपको रख देना है और फिर उसके बाद में जो बाकी बची हुई जो डिजिट्स हैं उनसे आपको नंबर बनाना है। ठीक है, तो इस तरह से हम दी हुई डिजिट से ग्रेटेस्ट एंड स्मॉलेस्ट नंबर बना सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि large numbers को असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में कैसे लिखा जाता है, या फिर अगर हमें स्मॉलेस्ट फोर डिजिट का कोई नंबर बनाना हो तो कैसे बताएंगे, अगर हमें थ्री डिजिट्स का ग्रेटेस्ट नंबर बनाना हो तो कैसे बनाते हैं, वो सारी चीज़ें हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.